Hello students, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Krishi Tutorials में। तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं BSc Ag 5th semester का subject disease of field crop and horticulture crop and their management के अंतर्गत Topic Disease of Rice। इसमें हम लोग आज डिजीज कौन सा पढ़ेंगे, तो डिजीज पढ़ेंगे बैक्टीरियल डिजीज, जो कि नाम है bacterial blight या bacterial leaf blight. तो स्टूडेंट्स, आइए हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक पर कि bacterial blight या bacterial leaf blight का सिम्टम, उसके साथ उसका एटियोलॉजी और उसके साथ उसके क्या-क्या मेन चीज़ें हैं, कैसे कैसे हैं। तो स्टूडेंट्स आइए, जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर सबसे पहले क्या दिख रहा है कि bacterial leaf blight जो होता है वो होता है जेंथोमोनास ओराइजी। क्या है? जेंथोमोनास ओराइजी, ये उसका क्या है, साइंटिफिक नेम है इसके कॉजल एजेंट का। कॉजल एजेंट का नाम जेंथोमोनास ओराइजी। ओके स्टूडेंट्स, आगे हम लोग बात करें इसके सिम्टम्स की, तो इसका जो सिम्टम है, disease is usually noticed at time of heading but it can occur earlier also. मतलब जब हेडिंग मतलब वह बढ़ने लगता है तो उस समय यह बहुत ज़्यादा तेज़ी से दिखता है, लेकिन कभी-कभी यह पहले भी दिखता है। Seedling in the nursery so circular, कभी-कभी जो सर, जो बीज है मतलब कि नर्सरी में जब रहता है तभी circular yellow spot at the margin, किनारे पर मार्जिन पर येलो पीला स्पॉट गोले रंग का दिखाई देने लगता है, जो कि बड़ा होता है। क्या जो क्या होगा, बड़ा होगा, सर्कुलर होगा, येलो होगा, फिर बाद में धीरे-धीरे बड़ा होने लगता है। Quiescence leading to drying of foliage, जो क्या करता है कि बाद में पूरे पत्ते को, फोलिएज को सुखा देता है, जिसे क्रेसेक कहा जाता है। क्या, क्या crescent symptom. Crescent symptom is seen, क्या crescent symptom is seen in the seedling 1 और 2 वीक आफ्टर ट्रांसप्लांटिंग। क्रेसेक सिम्टम जो है वह सीडलिंग में दिखता है ट्रांसप्लांटिंग के 1 से 2 हफ्ते के बाद। The bacteria enter through the cut wounds of the leaf tip, मतलब बैक्टीरिया कहाँ से घुसता है, तो बैक्टीरिया जब पत्ती का जो, अ, क्या कहते हैं, जब टिप ऊपर वाला हिस्सा जब कट जाता है तो वहीं से वह उसके अंदर घुस जाता है। Become systemic and cause death of entire seedling, मतलब वह बहुत ज़्यादा सिस्टेमिक हो जाता है, उसके शरीर के अंदर चला जाता है और क्या करता है, पूरे सीडलिंग को डेड कर देता है। जैसा कि आपके सामने देखिए, ये देखिए क्रेसेक सिम्टम दिखाई दे रहा है, पूरे सीडलिंग, अ, सूख के ख़त्म हो जा रही है। उसके बाद ये देखिए लीफ ब्लाइट का सिम्टम है आपके सामने फिगर, जैसा कि कि येलो रंग का उस पर धब्बा बन जाता है। ओके स्टूडेंट्स, आगे हम लोग बात करें कि इन Grown up plant water soak translucent lesions appear near the leaf margin. Leaf margin के पास अगर प्लांट यदि बड़ा हो जाता है तो पानी से सोखा हुआ ट्रांसलूसेंट कलर का धब्बा दिखाई देने लगता है लीफ के किनारे हिस्से में। जो द लेसेंस इनलार्ज, जो धब्बा होता है, दाग होता है, वो बड़ा होने लगता है लंबाई में और चौड़ाई में भी, जो कि a wavy margin and turn straw yellow within a few days. कुछ ही दिन में पूरे स्ट्रा को, मतलब पूरे भूसे को, पुआल को क्या करता है, या पीला कर देता है। कवरिंग द इंटायर लीफ, पूरे पत्ते पर फैलता हुआ। तो एज द डिजीज एडवांस, जैसे ही डिजीज जब बढ़ने लगता है, ये जो लेसन है पूरे लेमिना पर कवर कर लेता है, मतलब पूरी पत्ती पर कवर कर लेता है, which turns white और स्ट्रा कलर, जो कि सफ़ेद कलर या फिर तो पीले पुआल कलर में कन्वर्ट हो जाता है। Milky or opaque few drop containing bacterial masses are formed on young lesions in the morning, early morning. यदि सुबह सुबह देखें तो वहाँ पर मिल्की कलर या ओपेक कलर का ड्रॉप जैसा दिखाई देगा, जो कि बैक्टीरिया का मास होता है वह सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग में दिखाई देता है। तो the drying of surface leaving a white is जब सूख जाता है तो वहाँ पर सफ़ेद कलर का कुछ पाउडरी जैसा पदार्थ दिखने लगता है। तो ये इसका क्या था, सिम्टम्स था। आगे हम लोग बात करें जिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है उस बैक्टीरिया को माइक्रोस्कोपिक इमेज से ऐसे देखा जाता है। क्या बैक्टीरियोस्कोपिक इमेज से ऐसे देखा जाता है, ये इसका बैक्टीरियल इमेज है, माइक्रोस्कोपिक इमेज। तो जो बैक्टीरियम होता है, यदि इसके इटियोलॉजी की बात करें हम लोग, तो जो बैक्टीरियम होता है वह एरोबिक, क्या बैक्टीरियम कैसा होता है, एरोबिक होता है, ग्राम निगेटिव होता है। नोट करिए एक पॉइंट, बैक्टीरिया ग्राम निगेटिव होता है, एरोबिक होता है, नन स्पोर फॉर्मिंग होता है, मतलब स्पोर फॉर्म नहीं करता, रॉड जैसा होता है, क्या रॉड शेप होता है, साइज जो होता है एक से दो गुणित जीरो दशमलव आठ से एक माइक्रोमीटर तक होता है। मोनोट्रिकस मतलब एक इसमें फ्लैजिला पाया जाता है, पोलर होता है, फ्लैजिला एक किनारे पर तरफ होता है, जैसे आप फिगर में देख सकते हैं, एक फ्लैजिला और किनारे की तरफ था। बैक्टीरियल कॉलोनीज आर सर्कुलर, इनकी कॉलोनी जो होती है सर्कुलर होती है, कॉन्वेक्स होती है, विथ इंटायर मार्जिन, पूरे किनारे तक फैली होती है। ये येलो या फिर स्ट्रा येलो कलर या फिर ओपेक कलर, मतलब धुंधला कलर में दिखाई देता है। तो ये इसका था। तो आगे स्टूडेंट्स हम लोग बात करें इसके आ, कुछ और मेन फेवरेबल कंडीशन की, मतलब कब कब ये ज़्यादा होने का चांस होता है। तो यह होता है क्लिपिंग द टिप ऑफ, मतलब सीडलिंग के समय अगर उसके टिप को हम लोग नोच देते हैं तब, मतलब पत्ती के ऊपर वाले हिस्से को नोचते तब यह होने का चांस होता है। या फिर भारी बारिश या हैवी ड्यू, ज़्यादा कोहरा या बाढ़, या फिर तो डीप इरिगेशन से वाटर से ऐसा कंडीशन होता है। Severe wind and temperature at 25 से 30 डिग्री सेल्सियस, अगर 25 से 30 डिग्री से सेल्सियस टेम्परेचर पर बहुत हवाएं चलेंगी तब होता है। अप्लीकेशन ऑफ एक्सेसिव नाइट्रोजन या ज़्यादा नाइट्रोजन देने पर भी ऐसा कंडीशन देखने को मिलता है। तो ये कंडीशन मतलब Bacterial Blight के लिए होता है। डिजीज साइकिल की बात करें हम लोग, मतलब डिजीज कैसे फैलता है, तो जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर साइकिल दिख रहा है कि the infected seed, the infected seed as source of inoculum, जो सीड होते हैं पहले से वो इसके इनोकुलम मतलब शुरुआती के सोर्स होते हैं, मतलब पहले सोर्स होते हैं, मतलब सीड बीज में अगर बैक्टीरिया का कोई भी स्पोर होगा तो वो इसको काज करता है। जो बैक्टीरिया होता है यह बहुत तेज़ी से फैलने लगता है and die in the course of seed, और जल्दी से मरने लगता है। उसके बाद the pathogen survives in soil, क्या जो पैथोजन है यह सॉयल में भी सर्वाइव कर लेता है। In the infected stubbles और कोलेट्रल हॉस्ट, या फिर कभी-कभी कोलेट्रल हॉस्ट जैसे कि लर्सिया स्पीसीज या Plantago major, Paspalum dectum and Cynodon dactylon, दूब ग्रास पर भी यह अपना हॉस्ट बना के रह लेता है, मतलब साल भर। उसके बाद फिर जब धान का समय लगता है धान पर यह काज करता है। तो कभी-कभी पैथोजन इरिगेशन वाटर या फिर तो रेन स्टॉर्म से भी फैल जाता है, क्या पानी से भी फैल जाता है। हम लोग थोड़ा सा साइकिल को देखें तो साइकिल यह जो है यहाँ पर आपके सामने साइकिल क्या है, पहले इन्फेक्टेड सीडलिंग था, सीडलिंग से क्या हुआ वह उसमें गया, बैक्टीरिया प्लांट में चला गया, प्लांट से क्या होता है रूट में चला गया। अब रूट से वा तो वो तो सीड में रह सकता है, या तो चाहे मिट्टी में रह सकता है, या तो पुआल में रह सकता है, जहाँ जैसे रहेगा। फिर जब मौसम आएगा उसको फेवरेबल कंडीशन मिलेगा तो वह फिर से ग्रो कर जाएगा। तो इस तरीके से यह क्या करता है, ये अपने को मेंटेन रख लेता है। इसके बाद हम लोग मैनेजमेंट की बात करें स्टूडेंट्स, तो मैनेजमेंट में इसके क्या क्या है, तो सबसे पहला जो मैनेजमेंट है वो बर्न द स्टबल्स, जो पुआल है उसको जला दीजिए। क्या पुआल को जला दीजिए। Use optimum dose of fertiliser, जो फर्टिलाइजर का हम लोग डोज दे रहे हैं उसका मेंटेन रखें, ज़्यादा ना दें या फिर बिल्कुल कम भी ना दें। Avoid clipping of tip of seedling at the time of transplantation. Transplant जब हम लोग कर रहे हैं तो ये देखें कि जो ऊपर के फुनगी है, मतलब ऊपर के फुनगी को नोचे ना, जिससे क्या होगा उस पर Bacterial Blight काज ना करने पाए। Avoid flooded condition, remove weed host, बहुत ज़्यादा बाढ़ भी ना आने पाए, और उसके बाद जो घास है उनको हटा दें। Grow resistant cultivar I R बीस एंड टी के एम छः, रेजिस्टेंट वेराइटी का यूज करें जो Bacterial Blight के लिए रेजिस्टेंट होती है, जैसे कि आई आर बीस और टी के एम छः। Spray streptomycin sulphate, streptomycin sulphate या टेट्रासाइक्लिन का कॉम्बिनेशन छिड़के 300 ग्राम प्लस कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 1.2 के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से छिड़काव करने से कुछ हद तक इसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इस टॉपिक में बस इतना ही। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट डिजीज के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।